नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Sarkari Gyan 4 You में। दोस्तों बात करने वाले हैं Lekhpal भर्ती मुख्य परीक्षा के परिणाम को लेकर कि क्या Lekhpal भर्ती फंसेगी या इसका मुख्य परीक्षा का परिणाम जारी होगा। दोस्तों इस भर्ती को लेकर एसटीएफ ने मांगी टॉपर्स की सूची, ब्लैकलिस्ट होंगे संदिग्ध। दोस्तों इस बात से क्या लग रहा है? इस बात से साफ-साफ लग रहा है कि यूपी ट्रिपल एस सी इस एग्जाम को किसी भी हालत में रद्द नहीं करेगा, क्योंकि जितने भी छात्र इसमें गलत पाए जाएंगे उन सभी छात्रों को इस भर्ती से बाहर निकाला जाएगा। देखिए यहाँ लिखा है, Lekhpal भर्ती मुख्य परीक्षा में सॉल्वर गिरोह को पकड़ने के बाद एसटीएफ संदिग्ध अभ्यर्थियों की तलाश में है। संदिग्धों को चिन्हित करने के लिए एसटीएफ ने एक फॉर्मूला तैयार किया है। इसे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के साथ साझा भी किया गया है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीर कुमार ने बुधवार को बताया कि एसटीएफ ने सभी सूचनाएं साझा की जा रही हैं एसटीएफ से, और अब तक पुलिस टीम ने जो भी जानकारी मांगी थी उसे उपलब्ध कराया गया है। आयोग के अध्यक्ष का कहना है कि एसटीएफ ने परीक्षा में बैठे पंद्रह हजार टॉपर्स की सूची मांगी है। हालांकि अभी तक कॉपी नहीं जांची गई है। रिजल्ट घोषित कर एसटीएफ को सूची उपलब्ध कराई जाएगी। देखिए भैया, मैंने आपको कल बताई भी थी ये बात कि यूपी ट्रिपल एस सी इस परीक्षा को किसी भी हालत में रद्द नहीं करेगा, और अब चेयरमैन ने साफ-साफ बोल दिया है कि परीक्षा रद्द नहीं होगी, इसका परिणाम जारी होगा। देखिए यहाँ लिखा है, यूपी अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अध्यक्ष बोले कॉपी जांच कर जारी होगा परिणाम। मतलब यह है कि इस एग्जाम में अगर जो भी परीक्षार्थी गलत हैं, फ्रॉड हैं, नकलची हैं, उनको बाहर किया जाएगा और इसका जो है परिणाम तैयार किया जाएगा। ठीक है ना। तो परीक्षा किसी भी हालत में रद्द नहीं होगी। लेकिन दोस्तों एक सोचने वाली बात यह है कि अगर इनको ऐसा ही करना था तो फिर ये वीडियो परीक्षा में भी ऐसा कर सकते थे, ठीक है ना। वीडियो वाले एग्जाम में भी ये कर सकते थे, क्योंकि वीडियो के छात्र भी काफ़ी उन्होंने जंग लड़ी, चार साल तक परेशान रहे। तो खैर वो छोड़ो, पुरानी बात हो गई। बाकी ये है यूपी ट्रिपल एस सी जो है और पुलिस के साथ मिलकर जो चाहे वो कर सकती है। अगर भर्ती को रद्द करने की बात है वो रद्द भी कर सकती है, और भर्ती को आगे बढ़ाने की बात है वो आगे भी बढ़ा सकती है। तो Lekhpal भर्ती के बारे में एक बात बिल्कुल क्लियर हो जाती है कि ये परीक्षा किसी भी हाल में रद्द नहीं होगी। इसका जो है नवंबर में यूपी ट्रिपल एस सी परिणाम जारी करेगा और जो भी छात्र गलत है उनको बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। ये बहुत अच्छी खबर है Lekhpal भर्ती की मुख्य परीक्षा देने वाले सभी छात्रों के लिए। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये अपडेट है यूपी ट्रिपल एस सी की Lekhpal भर्ती को लेकर और किसी भर्ती को लेकर या परिणाम को लेकर या किसी नोटिस को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।